हेलो स्टूडेंट्स, जो प्रॉब्लम है हमारे पास यहाँ पे है that is displacement of particle is zero at t is equal to zero. Displacement जो है पार्टिकल की वो ज़ीरो uh, दी हुई है हमें जब टाइम क्या है ज़ीरो, एंड एक्स जो डिस्प्लेसमेंट है पार्टिकल की वो तब है जब टाइम क्या है टी, और वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है with velocity v is equal to k under root x. और हमें ये प्रूव करना है कि show that velocity is proportional to time. तो यहाँ पे गिवन देखो क्या क्या हमारे पास गिवन है हमारे पास कि जब t is equal to zero है तो जो डिस्प्लेसमेंट है वो भी क्या है मेरे पास, वो ज़ीरो है डिस्प्लेसमेंट। और जब टाइम t है तो उस केस में जो डिस्प्लेसमेंट है वो मेरे पास कितनी है, वो x है। और पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जो पार्टिकल है वो मूव कर रहा है और उसकी velocity गिवन है that is k under root x, ये उसकी velocity है। और हमें ये प्रूव करना है कि v is directly proportional to time, जो velocity है वो डायरेक्टली proportional टू क्या है, टाइम के। तो गिवन क्या है हमें, गिवन है हमें velocity is equal to k under root x, ये हमें गिवन है वहाँ पे। तो v को हम यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं d x upon d t में, तो v को हमने चेंज कर दिया d x upon d t में, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, k अंडर रूट एक्स आ जाएगा। अब x वेरिएबल है यहाँ पे, तो x वाली x वेरिएबल है तो x वाली टर्म्स को लेके आओ यहाँ पे, तो वो मेरे पास क्या आ जाएगा, one by under root x d x is equal to k into d t, ये मेरे पास टर्म आ जाएगी वहाँ पे। अब दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो इसको, तो दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, और लिमिट हमें गिवन है यहाँ पे, लिमिट जो x की लिमिट दी हुई है वो कहाँ से दी है, x जीरो टू एक्स है, तो ये x की लिमिट हो जाएगी जीरो टू एक्स। टाइम की लिमिट देखो, टाइम जीरो टू टी है, तो टाइम जो है वो कहाँ से कहाँ है, जीरो टू टी। तो यहाँ पे जो इंटीग्रेशन यहाँ पे आएगी मेरे पास, वो इंटीग्रेशन कितनी आ जाएगी, x ऊपर जाएगा तो उसकी power minus one by two हो जाएगी, तो minus one by two plus one upon minus one by two plus one, ये मेरे पास इंटीग्रेशन आएगी। और जो लिमिट है वो कहाँ से कहाँ है, जीरो टू एक्स है। इधर के कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा, और इंटीग्रेशन ऑफ डी टी जो आएगा वो मेरे पास क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा जीरो टू टी, ये लिमिट है मेरे पास। तो यहाँ पे जो ऊपर वाली टर्म्स को अगर मैं सॉल्व करूँ तो वो मेरे पास क्या आ जाएगी, अंडर रूट एक्स आ जाएगी, अपॉन में क्या आ जाएगा, अपॉन में वन बाई टू आएगा, और लिमिट जो रहेगी वो जीरो टू एक्स, और दूसरी तरफ जो आएगा वो क्या आ जाएगा के, और अपर लिमिट क्या है, टी माइनस लोअर लिमिट, ये मेरे पास राइट हैंड साइड में आएगा।
अब लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व अगर मैं करूँ यहाँ पे तो ये जो टू है वो आउटसाइड आएगा और अंडर रूट एक्स की जो लिमिट है अंडर रूट एक्स की लिमिट आ जाएगी zero to x is equal to k into t. तो upper limit minus lower limit, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा two under root x minus zero, upper limit minus lower limit आ गया ये मेरे पास is equal to k into t. तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा two under root x is equal to k into t, ये आ गया। अब अगर मैं यहाँ पे के से मल्टीप्लाई करूँ तो k under root x is equal to k into t. अब ये टर्म देखो के से मल्टीप्लाई क्यों किया, क्योंकि के अंडर रूट एक्स मेरे को मिलेगा और के अंडर रूट एक्स जो है मेरे पास वो किसके इक्वल है, वो वी के इक्वल है। तो यहाँ पे मेरे पास क्या बन जाएगा, two into v is equal to k into t. अब वी है जो है वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा मेरे पास k upon two into t. K constant है, टू भी कांस्टेंट है, तो ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे, ये दोनों मिलके कांस्टेंट बनाएंगे, तो कांस्टेंट इंटू टाइम आ जाएगा। इट मीन्स वी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके आएगा, टाइम के। और यही इन्होंने हमसे पूछा हुआ था, तो show that velocity is directly proportional to time. Thank you students and please subscribe my channel and share this video. Thank you.